नमस्कार दोस्तों, catchlifewithrakhee में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज जो मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करने वाली हूँ, ये आप लोगों को बहुत ही यूजफुल वीडियो लगेगी। हमारे घरों में डेली पराठे वगैरह बनाए जाते हैं, एक बार नहीं दो टाइम तो कम से कम बन ही जाते हैं, जिससे क्या होता है, तवे पर ऑयल जमता जाता है और उसको साफ करने में हमें बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो उसी का सॉल्यूशन लेकर आई हूँ मैं आप लोगों के सामने। तो चलिए मैं आप लोगों को सिखाती हूँ कि अपने तवे को कैसे आसानी से साफ करें। जो जो मैं सामान ले रही हूँ तवा साफ करने के लिए, उसमें है खाने वाला सोडा। हमारे kitchen में ये आराम से मिल जाता है। लिक्विड सोप ले लीजिए, कोई भी, आप सर्फ भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है आधा कटा हुआ नींबू और पानी। सबसे पहले तवे को सादे पानी से साफ़ कर लीजिए। इससे क्या होगा, जो इसके ऊपर तेल था वो हट जाएगा। अब मैंने विम बार से इस तवे को फिर से साफ़ कर दिया है और अच्छी तरीके से इसके ऊपर जो जमा हुआ तेल है वो भी हट जाएगा। इस तरीके से तवा चमक गया है। क्योंकि मेरा तवा रोज़ साफ़ होता है इसलिए ये ज़्यादा गंदा नहीं है। इसके आगे जो काला काला है वो भी साफ़ हो जाएगा। यहाँ पर मैं जला दूंगी गैस और इसके ऊपर रख दूंगी मैं तवा। यहाँ डाल दिया है इसमें पानी। पानी हम थोड़ा ही लेंगे, बाद में हम इसमें फिर से ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने लिक्विड जो लिया था सोप, वो भी ऐड कर दिया है। अब डाल दूंगी इसमें खाने वाला सोडा। सोडा डालते ही इसमें एक केमिकल रिएक्शन होता है। इस तरीके से आप जब डालेंगे तो ऐसा ही कुछ रिएक्शन होगा। और यहाँ पर नींबू जो लिया है उसकी सात से आठ बूंद मैं इसमें निचोड़ दूंगी, उससे भी इसी तरीके का इसमें एक रिएक्शन होगा। ये जो रिएक्शन होता है इसी से गंदगी जो तवे पे चिपकी हुई है वो कटने लगती है। और कभी धीमी आंच और कभी तेज़ आंच आपको करनी पड़ेगी। और यहाँ पर जो नींबू हमने लिया हुआ था कटा हुआ, इसी पानी से इसको चारों तरफ हम फैलाते रहेंगे धीरे धीरे करके। थोड़ा सा सावधानी के साथ आप ये काम करिएगा। अगर पानी इसमें ख़त्म हो जाए, सूख जाए, तो इसमें थोड़ा सा पानी फिर से ऐड कर देंगे। इसी तरीके से बस इस प्रोसेस को दस से पंद्रह मिनट तक आप करते रहिए। यहाँ मैंने एक स्पून ले ली है, स्पून की हेल्प से मैं इसको साइड में लगाती जा रही हूँ। और अब इसके बाद मैं इसको धीमी आंच पे करके छोड़ दूँगी। इसको अब बंद कर देंगे। तवे को थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे ताकि हम जब इसको साफ़ करें तो तवा गर्म ना हो। स्लैब पे मैंने एक पुराना कपड़ा बिछा लिया है, जिसकी वजह से हम इस पे तवा रखेंगे तो स्लैब पे स्क्रैचेस ना आ जाए। और यहाँ पर मैं ये ले रही हूँ ईटा। ये आपको रोड साइड कहीं भी पड़े हुए मिल जाते हैं, कोई भी आप छोटा सा टुकड़ा घर पे उठा के ले आइए। इससे हम साफ़ करेंगे इस तवे को।
तवे के ऊपर जो पानी है उसको मैंने एक कटोरी में निकाल लिया है, वो भी मैं आपको बताऊंगी उसका मैं क्या यूज़ करूंगी। पर फिर से लिक्विड डिटर्जेंट मैंने इसके ऊपर डाल दिया है और जो ईंटा लिया था इससे तवे पे स्क्रबिंग करेंगे। इससे क्या होगा, जो मोटा मोटा लेयर जम जाती है तवे के किनारे वो साफ़ हो जाएगी। बस इसी तरीके से आप कभी तेज़ और कभी धीमे हाथों से स्क्रबिंग कंटिन्यू करते रहिए। तवे को सिंपल वाटर से फिर से धो लेंगे और देखते हैं तवा कितना साफ़ हुआ है। तवा तो बहुत साफ़ हो गया है, लेकिन जो किनारे पे आप ये गंदगी देख रहे हैं इसको एक बार फिर से मैं साफ़ कर लूँगी। मैंने जब साफ़ करा तो कुछ इस तरीके से तवा चमक गया। तो आप भी इसी तरीके से साफ़ करके देखिएगा अपना तवा और बताइएगा कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। पानी मैंने तवे के ऊपर से हटाया था, उस पानी से मैं सिंक और किचन के नलों को साफ़ करूंगी। इसके ऊपर जितने भी पानी के दाग होते हैं वो आसानी से साफ़ हो जाते हैं। आप इसको करके देखिएगा, आपके नल किचन के बिल्कुल चमकने लगेंगे। आप बाथरूम के, वॉश बेसिन के, कहीं के भी नल हैं उनको आसानी से साफ़ कर सकते हैं इसी तरीके से। आसानी से साफ़ कर दिया मैंने सिंक और नलों को।
I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अब आप आसानी से अपने किचन में तवे को साफ कर सकते हैं। मेरे चैनल पे अगर आप लोग नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.